आपको बिहार लिया चलते हैं बिहार की राजधानी पटना में लोगों की राय मोधी सरकार के पक्ष और विपक्ष दोनों में अविश्वास प्रस्ताव को लेकर कई लोगों ने मोधी सरकार के पक्ष में राय दी, वहीं कई लोग विपक्ष के साथ नजर आए बिहार की राजधानी पटना में एतिहासिक बहुमत के साथ 2014 में सरकार बनाने के बाद बीजेपी के खिलाफ पहली बार विपक्ष ने अविश्वास प्रस्ताव लाया है कल यानी की शुकरवार को इस पर चर्चा और वोटिंग होगी लेकिन हम यह जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर देश की जनता किसके साथ है इस वक्त हम पटना में गंगन अदी के किनारे पटना विश्व विद्याले के छातरों के साथ मौजूद है और हम छातरों से बात करेंगे और यह समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर उनका विश्वास किसके साथ है यह बताइए कि आपको पता होगा कि संसद में आव विश्वास प्रस्ताव लाया गया है पहली बार मोधी सरकार के खिलाफ आप किसके साथ है राहूल गांधी नरेंद्र मोधी तरह से फ्लॉप रही है मगर युवाओं के लिए जो है राहूल गांधी बेटर है आज कॉंग्रेस जो थी मतलब वो पिछले आप समय देखे जो रोजगार का जो था वो परसेंटेज गिर चुका है मोधी सरकार में यह पार्टी बनी थी उसी को नहीं निभाब आ रही है कश्मीर हो ऐउद्ध्या में राम अंदिर हो मैं बिल्कुल नरेंद्र मोधी को देख रहा हूँ मेरा विश्वास परस्ता नरेंद्र मोधी की शाथ है तो पटना का विश्वास मत किसके साथ जल्दी से आपको पटना का मीटर दिखाते हैं मूड पटना का क्या कह रहा है यह विश्वास मीटर यहां देखिए मोधी के पक्ष में 57 फीसद राहूल के पक्ष में 43 फीसद यहां पलड़ा मोधी सरकार का भारी तो देश का विश्वास मत किसके साथ बटना में बढ़त मोधी सरकार को मिलती हुई नजर आ रही है